Hi friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे हम सभी का फेवरेट veg pizza। इसे हम बड़ी ही आसानी से घर पर ही बना लेंगे। तो देखिए, ये लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा veg pizza। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। इसका बेस भी हम घर पर ही बनाएंगे और हम इसे बिना ओवन बिना ईस्ट के बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी veg pizza। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले हम पिज़्ज़ा के लिए बेस बना लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक कप मैदा ले लिया है और उसी कप से मैंने एक कप गेहूं का आटा ले लिया है। आप अपने पसंद से पूरा मैदा भी यूज़ कर सकते हैं और पूरा आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच शक्कर। ये मैंने यहाँ पर फ्रेश ताज़ा दही ले लिया है, इसे हम इसमें चार चम्मच डालेंगे। दही हमें ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए, इसलिए हम फ्रेश दही का ही इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून बेकिंग सोडा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर। याद रखिए, हम ईस्ट का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसलिए दोनों चीज़ें हमें इसमें ज़रूर डालनी है। उसके बाद हम हाथों की मदद से इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक मुलायम डो बना लेंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हम इसका एक मुलायम डो बना लेंगे। ये देखिए, मैंने इसका एक मुलायम डो बना लिया है। अब हम इसमें दो छोटे चम्मच तेल डाल देंगे और इसे फिर से अच्छे से हाथों से मसल कर हम इसे चिकना कर लेंगे। ये देखिए, मैंने आटे को अच्छे से चिकना कर दिया है। अब हम इसे ढक्कन रख के 15 से 20 मिनट के लिए फूलने देते हैं। तब तक हम अपना ओवन तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से बड़ी और गहरी कढ़ाई हमें लेनी है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। अब हम इसमें एक कप नमक डाल देंगे। ये मैंने फ्रेश नमक ले लिया है। अगर आपके पास पहले से यूज़ किया हुआ नमक है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास एक रिंग है, उसे मैं इसके बीचों बीच रख दूँगी। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप इस तरीके से बाउल को भी बीचों बीच रखकर उसके ऊपर पिज़्ज़ा की थाली रख सकते हैं। अब हम इसको थाली की मदद से मूंद देंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पर रख के 15 से 20 मिनट के लिए हम इसे प्रीहीट कर लेंगे। तब तक हम अपना पिज़्ज़ा बेस तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, पंद्रह से बीस मिनट बाद हमारा जो आटा है वो अच्छे से फूल गया है। ये देख सकते हैं आप, ये अंदर से बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गया है। इसे एक बार अच्छे से मसल लेते हैं। अब हम इसके दो पार्ट्स करेंगे। अब हम एक गोला उठाएँगे और उसे बेलकर हम पिज़्ज़ा का बेस बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से सूखा आटा लगाकर हम इसे बेल लेंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हमें इसे मार्केट जैसे थोड़ा सा मोटा ही रखना है। ये देखिए, मैंने पिज़्ज़ा बेस को अच्छे से बेल लिया है। ये देखिए, मैंने इसे इतना मोटा रखा है। ये देखिए, इस थाली में हम पिज़्ज़ा बनाएंगे, इसलिए सबसे पहले हम इसे ऑयल से ग्रीस कर देंगे ताकि हमारा जो पिज़्ज़ा है वो नीचे चिपके नहीं। इसके बाद हम अपने पिज़्ज़ा रोटी को इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, उंगलियों की मदद से इसके साइड में थोड़े-थोड़े गड्ढे कर देंगे ताकि हमारा जो चीज़ है वो मेल्ट होके बाहर ना जाए। उसके बाद हम एक फोक लेंगे और फोक की मदद से इसमें छेद करेंगे। जैसे मार्केट में होता है ना, उसी तरह से हम इसमें छेद कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसकी टॉपिंग कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने पिज़्ज़ा सॉस ले लिया है। इसे हम घर पर भी बना सकते हैं। उसकी रेसिपी मैं जल्द ही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अब हम चम्मच की मदद से इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा लेंगे। आप अपने पसंद से इसमें कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे तरीके से पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया है। अब हम इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डालेंगे। ये आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं, पर जितना ज़्यादा चीज़ हो उतना ही टेस्टी हमारा पिज़्ज़ा बनेगा। ये देखिए, यहाँ पर मैंने प्याज के छोटे-छोटे पीसेस पिटल के फॉर्म में कर लिए हैं। अगर आप चाहे तो लंबे भी काट सकते हैं, गोल भी काट सकते हैं। हम इसे भी इसके ऊपर सजा देंगे। उसके बाद हम टमाटर के छोटे-छोटे टुकड़े भी इसके ऊपर लगा देंगे। आप अपने पसंद से कोई भी सब्जियाँ इसके ऊपर लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने टमाटरों को अच्छे से लगा लिया है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च को लंबा लंबा काट लिया है। इसे भी हम इसके ऊपर रख देंगे। अगर आपके पास बेबी कॉर्न हो या गाजर हो, आप किसी भी वेजिटेबल्स को इसमें लगा सकते हैं।
ये देखिए, मैंने सारी वेजिटेबल्स को इसमें अच्छे से रख दिया है। अब मैं इसके ऊपर डालूँगी एक छोटा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। मुझे ये थोड़ा स्पाइसी बनाना है, इसलिए अब हम इसके ऊपर डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स। आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम फिर से इसके ऊपर भी थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ डाल देते हैं। ये देखिए, हमारा पिज़्ज़ा पकने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे पकाने की प्रोसेस में चलते हैं। ये देखिए, हम ढक्कन हटाकर देखेंगे, हमारी कढ़ाई भी अच्छे से प्री हीट हो चुकी है। अब हम हमारी पिज़्ज़ा की थाली बड़े ही आराम से स्टैंड के ऊपर रख देंगे और इसे ढककर 15 से 20 मिनट के लिए गैस की मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए, 20 मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। वाह, ये देखिए हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। अब हम इसे पकड़ की मदद से बड़ी ही सावधानी से निकाल लेंगे। अब हम कलची की मदद से इसे एक दूसरी थाली में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा veg pizza. अब हम कटर की मदद से इसे कटिंग कर लेते हैं। देखिए, उसी तरीके से मैंने ये दूसरा पिज़्ज़ा भी बनाकर तैयार कर लिया है। ये देखने में और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। आप इसी तरीके से घर में बनाकर बच्चों को हेल्दी पिज़्ज़ा खिला सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.